हेलो नॉलेज के दीवानों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी अच्छे से होंगे। आज हम बात करेंगे sign convention पर। देखिए, sign convention के बारे में मुझे वीडियो इस वजह से बनानी पड़ रही है क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जब आप बोर्ड क्लासेस में, चाहे वो ट्वेल्थ के बच्चे हैं चाहे वो टेंथ के बच्चे हैं, जब आप न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे, ऑप्टिक्स के न्यूमेरिकल, लेंस और मिरर के न्यूमेरिकल, तब आपको sign convention अच्छे से आना चाहिए, तो आपका न्यूमेरिकल गलत नहीं होगा। लेकिन अगर आप उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और आपको सही पॉइंट नहीं पता है तो आप अपना न्यूमेरिकल गलत कर सकते हैं। इस वजह से इस वीडियो का मेरा मकसद है। तो आइए शुरू करते हैं। प्लीज़ देखिए, ये कौन सा मिरर है सबसे पहले बताइए। आप सभी को पता है, मैं इस टाइप मिरर के टाइप्स पर नहीं जा रहा हूँ। ये जो मिरर है ये है आपका कॉनकेव मिरर, ठीक है। अब कॉनकेव मिरर में ये जो सेंटर पॉइंट होता है, कॉनकेव मिरर अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक 10 सेंटीमीटर है, ये इसकी पूरी आर्क, तो 5 सेंटीमीटर पर इसका क्या होगा, पोल होगा बच्चों, पोल, ठीक है। अब इस हमें क्या करना है, तो सबसे पहला पॉइंट इसमें मैं कुछ आज आपको एक मिसअंडरस्टैंडिंग कॉन्सेप्ट बताऊंगा जिसे बच्चे बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं और उसकी वजह से वो क्वेश्चन गलत कर देते हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखें, वो मैं भी बीच में बताऊंगा वीडियो के, तो आप वीडियो को स्किप ना करें वरना आपका पॉइंट निकल जाएगा, गारंटी की बात है। अगर आप ये ना कह दो ना कि मज़ा आ गया तो फिर बात ही क्या। तो देखिए यहाँ पर ये पोल है। सबसे पहले बात है जितनी भी डिस्टेंस मेजर करनी है हमें, all the distance, all the distances measured, measured from the pole, ठीक है। जितनी भी हमें डिस्टेंस मेजर करनी है, कहां से मेजर करनी है, पोल। लेकिन अगर बात हो रही है लेंस की, तो कहां से यू मेजर करनी है, ऑप्टिकल सेंटर से, ठीक है, ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। बात आई समझ में। ऑप्टिकल सेंटर से मेजर करेंगे लेंस में और पोल से मेजर करेंगे मिरर में। अब देखिए कैसे मेजर करनी है ऑप्टिकल सेंटर। तो बच्चा सबसे पहले ये कंफ्यूज रहता है कि सर क्या है। देखिए ये वाला जो मिरर है, इस मिरर का नाम मैं लिखे ही देता हूं, कौन सा मिरर है ये, कॉनकेव, कॉनकेव मिरर। और कॉनकेव मिरर जो होता है नॉलेज के दीवानों, वो दोनों टाइप की इमेज बनाता है, दोनों टाइप की इमेज। ये रियल भी बनाता है और ये वर्चुअल भी बनाता है, रियल भी बनाता है एंड वर्चुअल भी बनाता है, ये आपको याद रखना है। रियल बहुत सारे केसेस में बनाता है, मतलब कि जितने भी केसेस सब में रियल बनाता है, लेकिन सिर्फ एक केस ऐसा है, ओनली वन, ओनली वन, जिसमें ये कैसी इमेज बनाता है, वर्चुअल बनाता है। वो जब मैं इसकी स्पेशल वीडियो बनाऊंगा उसमें मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल ये याद रखना है, रियल भी बनाता है, वर्चुअल भी, और वर्चुअल सिर्फ एक केस में बनाता है।
तो अब देखते हैं कि कैसे ये हम पोल से मेजर करेंगे। तो देखिए इसके लिए मैं कुछ आज डेमो का सामान लाया हूँ, उसे देखना कैसे। देखिए ये जो मिरर इमेज बनाएगा, ऑब्जेक्ट आप मिरर के सामने रखेंगे, ये हो जाएगा ऑब्जेक्ट, ठीक है। उसके बाद में ये यहाँ भी बना सकता है इमेज, ये यहाँ भी बना सकता है, और ये ऑब्जेक्ट से पीछे भी बहुत बड़ी भी बना सकता है। लेकिन एक जो इमेज होगी वो यहाँ भी हो सकती है, इसमें यहाँ, ठीक है, जो कि वर्चुअल होगी। कैसी होगी? वर्चुअल होगी। इसे हम डॉट डॉट से दिखा देते हैं, ये वर्चुअल होगी। ये बहुत ज़्यादा दूरी पर है, ये इन्फिनिटी पर मान लीजिए। तो बच्चों को प्रॉब्लम ये होती है कि पोल से कैसे मेज़र करना। तो देखो एक काम आपको ये करना, ये मैं आज लाया हूँ, सारा सामान लाया हूँ, टेंशन मत लो, ये ये रहे, ठीक है। ये यहाँ पर पोल पर मैंने इसे चिपका दिया है, और अब ये है आपके पास में फीता, समझ रहे हो, ये है फीता, इस फीते को यहाँ चिपका दिया आपने। अब कोई आपसे ये कहता है कि इसकी डिस्टेंस बताओ, पॉजिटिव में जाएगी या निगेटिव में, तो आपको कहाँ से मेजर करना, पोल से इधर नापोगे, ये रही, ये, ये डिस्टेंस हो गई। तो हम पोल से किधर चले, देखिए हमारा ये वाला पॉइंट पोल पर फिक्स है, तो हम पोल से इधर चले। अब माना कोई आपसे ये कहता है कि इसकी डिस्टेंस बताओ, तो पोल से आपको इधर चलना, अब हम इधर आ रहे हैं। फिर कोई कहता है इसकी बताओ, तो भी आप पोल से इधर चल रहे हैं, ये आ गए। कोई कहता है इसकी बताओ, तो भी आप पोल से इधर ही आ गए, ये आ गए, समझ गए। तो ये आपका क्या है, जो ये मैंने पकड़ रखा है, ये आपका पॉइंट है। हमेशा जितनी भी डिस्टेंस मेजर करनी है वो कहाँ से मेजर करनी है, पोल से। पोल से इधर जाइए आप या पोल से इधर जाइए, फ्रॉम the pole. पहला स्टेप याद रख लो, नॉलेज के दीवानों याद रख लो। तरीका हम बताएँगे, तरीका हम बताएँगे, तरीका। अच्छा चलो, तो समझ गए नहीं, इसे आपको फिक्स रखना, इधर चलो लेकर या इधर, हमारा इनिशियल पॉइंट फिक्स हो गया। देख रहे हैं ना आप, इनिशियल पॉइंट फिक्स है, मैं इधर चलूं या इधर चलूं, इनिशियल पॉइंट फिक्स, ठीक है। तरीका हम बताएँगे। अब आती है बात दूसरी कि कब आप पॉजिटिव मानेंगे और कब निगेटिव। तो पहला पॉइंट क्लियर, कहां से मेजर करनी है सभी डिस्टेंस, पोल से। अब दूसरा पॉइंट इसमें आता है आपका, हैशटैग के साथ मैं लिख रहा हूं, बड़ी ही इंटरेस्टिंग, बड़ा ही सुंदर सा पॉइंट है, और वो ये है, all the distance measured in the direction of light are taken as positive. All the distance, all the distance measured in the direction of light are taken as positive. यानी कि जितनी भी डिस्टेंस आप लाइट के डायरेक्शन नापोगे वो कैसे लोगे, पॉजिटिव। आपको होगा सर जी लाइट के डायरेक्शन किधर, तो लाइट के डायरेक्शन ये है, ऑब्जेक्ट ये है ना, तो ऑब्जेक्ट से हमेशा लाइट मिरर की तरफ जाती है, लाइट की डायरेक्शन है ये बच्चों, लाइट की डायरेक्शन है। ऑब्जेक्ट ये है तो ऑब्जेक्ट से लाइट किधर जाएगी, ये थोड़ा सा बना देता हूं मैं जो आपको दिख जाए। ऑब्जेक्ट से लाइट हमेशा मिरर की तरफ जाएगी। अब माना आप इसकी डिस्टेंस नाप रहे हो, आप इधर चले इधर, तो देखो लाइट भी इधर आ रही है, आप भी इधर चल रहे हो अपना फीता लेकर, तो ये डिस्टेंस कैसी होगी बच्चा लोग, पॉजिटिव। ठीक है, अब माना इस वाले की कह दिया कि इसके बताना इधर चले, तुम इधर चले, लाइट जा रही है इधर, तुम आ रहे, तुम्हारा फीता आ रहा है इधर, ये रे दोबारा चिपका देता हूं मैं सही से, ये तो फीता चल रहा है इधर, तो ये कैसे हो गई, निगेटिव। अब इसकी कहो तो इसे भी आप इधर चले, लाइट जा रही है इधर, आप चल रहे हो इधर, तो ये भी कैसे हो गई, निगेटिव। इसकी बात आती है तो लाइट तो इधर है, आप फिर इधर चल दिए फीता लेकर, ठीक है ना, तो ये भी कैसी हो गई, निगेटिव हो गई। क्लियर। तो all the distance measured in the direction of light are taken as positive, तो ये पॉजिटिव हो गई, लेकिन ये निगेटिव हो गई जो कि लाइट की अपोजिट डायरेक्शन में है। तो ये वाला point clear, all the distance measure in the opposite direction of light are taken as negative. तो मैं इसे मिटा दूं, अगर आपने स्क्रीनशॉट ले लिया हो, मेरे इस कारनामे का स्क्रीनशॉट ले लिया हो तो मैं इसे रफ कर देता हूं। चलो मैं इसे ऐसे कर देता हूं, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, वन टू थ्री गो। हमारा डस्टर, डस्टर ऐसा ही है भाई हमारा, तो देखो गरीब शरीफ आदमियों का। चलो दूसरा, दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट ये है कि all the distance, all the distance या डिस्टेंसेस मान लीजिए, all the distances measured in the opposite direction of light are taken as negative. समझ गए? लाइट की डायरेक्शन में हम नापेंगे, लाइट की इधर लाइट आ रही है इधर, आपने डिस्टेंस इधर नापी पॉजिटिव, लाइट आ रही है इधर, आप डिस्टेंस को इधर नापने चले निगेटिव। बात आगे समझ में? तो देखिए पहला पॉइंट बहुत ही सुंदर, कहां से नापनी है, पोल पर मैंने फीता बांध रखा भाई, समझ गए। अब माना तुम लाइट इधर आ रही है, तुम इधर चले, लाइट की ही डायरेक्शन में चल रहे हो पॉजिटिव, लाइट के अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हो निगेटिव। बात आगे क्लियर। अब बात आती है हाइट की, क्या अगर ऑब्जेक्ट इमेज की हाइट को अगर देखा जाए तो वो कैसे होगी, तो जितनी भी हाइट, जितनी भी हाइट प्रिंसिपल एक्सिस से एबव है, ये वाली हाइट प्रिंसिपल एक्सिस से एबव, ये वाली ऑब्जेक्ट की हाइट प्रिंसिपल एक्सिस से एबव, ये वाली हाइट प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे, ये वाली हाइट यार सब <laughs> ये वाली हाइट प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे, ये वाली हाइट प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे, तो जितनी भी हाइट प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे है, चाहे वो लाइट की डायरेक्शन में हो या चाहे वो लाइट की डायरेक्शन में नहीं हो, वो सारी की सारी कैसे लेनी है हमें? अगर प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर है तो पॉजिटिव, प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे है तो निगेटिव। ये हाइट पॉजिटिव, ये हाइट निगेटिव, ये हाइट निगेटिव, ये हाइट निगेटिव, नीचे। बात आगे समझ में? चलिए जी, इसका भी हम पॉइंट लिख देते हैं। अब आप इसे रफ कर दूं मैं, चलो टेप भी छुटा लेता हूं अपनी। और देखो भाई, एक्सपेरिमेंट में कुछ एक्सपेरिमेंट गलत भी हो जाते हैं। हमने टेप चिपकाई, टेप हमारी इस पे चिपकी रह गई है, कोशिश करते हैं छुट जाए। <laughs> चलो छुट गई। चलो इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे अब इसे छुटाने के लिए किस चीज़ का, पेट्रोल का। चलो छुट गया फिर भी, बढ़िया, गुड। अब देखिए ऑल द हाइट, हैशटैग के साथ में लिख रहा हूं, all the heights above, above the principal axis. देखिए ये पी एल वाला होता, पी एल ई वाला नहीं होता, ठीक है। All the height above the principal axis are taken as positive, ठीक है। दूसरा होता all the height, all the heights below, below the principal axis, axis are taken as negative. तो वो कैसे ली जाएंगी, नेगेटिव ले जाएंगी। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं इस वीडियो के कंक्लूजन पर पहुंच रहा हूं जिसमें आपको एक बहुत ही बेहतरीन बात बताने वाला हूं। देखिए चलो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं काउंटिंग शुरू करता हूं। वन टू थ्री गो। ओके, अब मैं इसे रफ कर रहा हूं। देखिए अब कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट ये है, बहुत सारे बच्चे ये कहते हैं और कि जितनी भी हाइट हम मिरर से या लेंस के किधर ना मेजर करेंगे, राइट हैंड तरफ, वो सब पॉजिटिव, लेफ्ट हैंड की तरफ सब निगेटिव। तो बच्चों मेरे प्यारे नॉलेज के दीवानों, इसमें राइट हैंड और लेफ्ट हैंड का कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। अब ये गलत कैसे हो सकता है? अगर आपने इस कॉन्सेप्ट को समझाना जो कि गलत है तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। उसका जवाब मैं अभी देने वाला हूं। देखिए फॉर एग्जाम्पल ये मैंने मिरर लिया, ठीक है, ये मिरर कौन सा मिरर है बच्चों, कॉनकेव मिरर है, वेरी गुड। अब ये थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं, लाइन थोड़ी ऊपर को हो गई है, ये इसका पोल है। अब अगर मैं ऐसे ले लेता हूँ इस मिरर को और मैं इसे ऐसे रखता हूँ, तो बताइए क्या ये कॉनकेव मिरर है अब भी या नहीं? तो दुनिया की कोई भी ताकत इसे ये नहीं कह सकती कि ये कॉनकेव नहीं है, ये कॉनकेव नहीं है, ये भी कॉनकेव है और ये भी कॉनकेव है, ठीक है। अब जो मिसअंडरस्टैंडिंग कॉन्सेप्ट है, बच्चे क्या कहते हैं, राइट हैंड साइड में जितना भी है सब पॉजिटिव, लेफ्ट हैंड साइड में जितना भी है सब निगेटिव। अब माना ऑब्जेक्ट है ये, ठीक है, ये हो गया ऑब्जेक्ट और ये बन गई इसकी इमेज, ये क्या है, इमेज बन गई, लेट कर लिया हमने कि इमेज बन गई। तो देखिए लेफ्ट हैंड साइड में नाप रहे हो तो आपको कैसे हो गई निगेटिव, राइट हैंड साइड में नाप रहे हो तो हो गई पॉजिटिव। बात आगे समझ में, यहाँ कॉन्सेप्ट आपका बिल्कुल काम करेगा। लेकिन अब मिरर पर ये आ जाइए, मिरर में इधर आ गया अब क्या ऑब्जेक्ट, इधर आ गया ऑब्जेक्ट और माना हमने यहाँ पर बन रही है इमेज, ये आ गई इमेज। तो अब देखिए मिरर के राइट हैंड साइड वाली कहा था ना आपने कि पॉजिटिव होती है, तो अब देखना जरा ये पॉजिटिव हो गई, इधर देखना जरा ये वाली निगेटिव हो गई। तो सेम चीज ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यहाँ पर क्या हो गई आपकी पॉजिटिव, और यहाँ ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या है निगेटिव। और आपने पढ़ा है, किताबें बहुत सी पढ़ी होंगी तुमने, मगर कोई किताब ये वाली भी पढ़ी है? जी पढ़ी है तो समझ लो, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा निगेटिव रहती है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा निगेटिव रहती है। लेकिन भाई ऑब्जेक्ट भी दो टाइप के होते हैं, वर्चुअल ऑब्जेक्ट और रियल ऑब्जेक्ट। तो ये बात रियल ऑब्जेक्ट के लिए है, ठीक है। और रियल ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमेशा कैसी रहेगी, निगेटिव। लेकिन आप देख रहे हो यहाँ तो सही हो रहा हमारा रूल वेरीफाई, मैं ये पॉजिटिव निगेटिव वाला खेल बता रहा हूँ, राइट हैंड और लेफ्ट हैंड वाला, तो आपका ये गलत हो गया, नहीं हो गया, समझ रहे हो, नहीं ये आपका रॉन्ग हो गया, ये आपका रॉन्ग हो गया। बात आगे समझ में। लेकिन अब आपको ध्यान रखना कि ये कॉन्सेप्ट नहीं है, कॉन्सेप्ट क्या है जो मैंने आपको बताया। हमेशा डिस्टेंस कहां से मेजर करोगे, हमेशा डिस्टेंस आप पोल से मेजर करोगे। अब उस रूल को लगाते हैं, देखिए पोल ये है, अब मैंने यहां पर अपना फीता बांध ही दिया, लाइट ऑब्जेक्ट से हमेशा मिरर की तरफ जाती है तो ये हो गई लाइट, ऑब्जेक्ट से हमेशा मिरर की तरफ लाइट गई तो ये हो गई लाइट। अब माना आप इसे नापोगे तो पोल से इधर ही चलोगे ना फीता लेकर आप इधर, तो लाइट के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हो नहीं, तो देखो हो गई निगेटिव नहीं। अब आप जब इसे मेजर करोगे तो आप मिरर पोल से इधर चलोगे तो ये डिस्टेंस भी क्या हो गई, निगेटिव हो गई या पॉजिटिव हो गई, पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि लाइट की डायरेक्शन ये है और आप भी इधर चल रहे तो ये हो गई आपकी पॉजिटिव। तो देखिए मिरर को उल्टा रखने पर भी ये वेरीफाई हो रहा लो, और यहाँ पर मिरर को अगर मैं ऐसे रखता हूँ तब भी यही चीज आएगी। देखिए पोल से मैं जब इधर चलूंगा लाइट के डायरेक्शन में तो पॉजिटिव, पोल से जब मैं इधर चलूंगा लाइट का अपोजिट डायरेक्शन में तो निगेटिव। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यहाँ भी निगेटिव, यहाँ भी निगेटिव। लेकिन अगर आप लेफ्ट हैंड राइट हैंड वाले रूल में पढ़ोगे तो आप यहाँ पर गड़बड़ कर दोगे, गलत हो जाएगा। तो बच्चों सही कॉन्सेप्ट को हमें समझना है, बात याद रहेगी, हमेशा सभी डिस्टेंस कहाँ से मेजर करनी है, पोल से मेजर करनी है। जो डिस्टेंस लाइट की डायरेक्शन में मेजर करी जाएँगी वो पॉजिटिव, जो लाइट के अपोजिट डायरेक्शन में मेजर करी जाएँगी वो निगेटिव। और यही सेम रूल होता है किसके लिए, लेंस के लिए, चाहे वो कॉन्वेक्स लेंस है चाहे वो कॉनकेव लेंस है, यही सेम रूल अप्लाई होता है लेंस के लिए, बस उसमें पोल की जगह ऑप्टिकल सेंटर आ जाता है, बाकी एवरीथिंग सेम रहेगी। और ये टेंथ और ट्वेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसे समझ गए होंगे तो मेरा, अ, उम्मीद है पूरी ऊपर वाले से कि आप क्वेश्चन गलत नहीं करोगे अगर इस आप कॉन्सेप्ट को समझ गए हो। फिर मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो भाई। Take care, good bye, see you again.